दोस्तों Tata Steel की तरफ से वैकेंसी आई हुई है mechanical, electrical, electronics, instrumentation, metallurgy, ceramic, chemical, civil engine, इन्हीं की अपडेट है। बहुत अच्छी अपडेट है, वीडियो को पूरा देखिएगा, ध्यान से देखिएगा, तभी समझ में आ पाएगी। तो दोस्तों तो दोस्तों कैसे हो आप सब? आपको अपनी स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा कुछ स्नैपशॉट्स, ये किस लिए दिखा रहा हूँ, वो आपके काम आएंगे। सर टाटा कंसल्टिंग Engineers की तरफ से मेल आ गया है सर इंटरव्यू के लिए। ये इंटरव्यू का है सिर्फ। इसके साथ साथ आपको नज़र, आपको, आपको आपकी, आपकी स्क्रीन पे दिखाता हूँ। I am selected in Adani as a G E T, मतलब ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनी, 2022 पास आउट थे ये भाई साहब। इसके साथ साथ hello sir, Tata consulting engineer की तरफ से मेरे को कंफर्मेशन मेल आ गया है। इसके साथ साथ सर आज तक मैं भी यही सोचता था कि मैंने इतने सारे फॉर्म अप्लाई किए बट अभी तक कंफर्मेशन नहीं आया है, बट आज एक कंपनी से आ गया और टाटा कंसल्टिंग इंजीनियर की तरफ से मेरे को जॉब के लिए कॉल आ गया है। भाई मुझे भी कंफर्मेशन आ गया है आपकी वजह से, thank you for G E T, Vidyanagar plant मिला है जे एस डब्ल्यू में। ऐसे ही भाई मेरा सिलेक्शन हो गया है टोरेंट पावर में, thanks a lot, आपकी वजह से मेरी जॉब लग गई, आज ही शेयर की है आपकी वीडियो। इसके साथ साथ sir I got a offer letter from Tata power, Torrent Power, God bless you, you are really a very kind person, if you need any type of help M M please ping me, I had already send you a text in Instagram, thanks a lot sir. दोस्तों ऐसे करीबन ज़्यादा नहीं तो 200 प्लस स्नैपशॉट्स मैं आपको अभी दिखा सकता हूँ, लेकिन उनको दिखाने का कोई मतलब नहीं है। मैं ऑलवेज एक ही चीज़ बोलता हूँ कि आप अप्लाई कर दिया कीजिए, आप सभी की जॉब ईजिली लगेगी। अब बात आई अपॉर्चुनिटी की। दोस्तों टाटा, टाटा ग्रुप बहुत बड़ा ग्रुप है। टाटा, टाटा के अंडर जब भी वैकेंसी निकलती है तो ये एक अपॉर्चुनिटी आपको, आपके जानने वाले को, आपके फ्रेंड्स को बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी देके जाता है। यहाँ से जॉब लगना आपको खुद ही नज़र आया थर्टी टू फोर्टी की एक फ्रेशर के लिए एक बहुत अच्छी अमाउंट होती है जो आप इजीली क्रैप कर सकते हैं यहाँ कुछ ही डायरेक्टली, डायरेक्टली जॉब करके। अपॉर्चुनिटी आपके लिए है, कैसे आपको अप्लाई करना है, कैसे आगे बढ़ना है, सभी के बारे में बात करेंगे। एक चीज़ मैं ये बताना चाहता हूँ दोस्तों, जिन्होंने अभी तक टेलीग्राम चैनल पे फॉलो नहीं किया है, टेलीग्राम चैनल पे याद से फॉलो कर लें और कमेंट सेक्शन में अपनी ब्रांच और पास आउट ईयर मेंशन जरूर करते जाएं, क्योंकि वो मेरे लिए बेनिफिशियल होता है। एक सेकंड, एक, एक चीज़ और दोस्तों, एक फ्रॉडेंट नोटिस है। आज के टाइम में सभी का ये चीज़ हो रही है कि आ, ये आपका डाटा लीक कैसे होता है। दोस्तों आप छोटी-छोटी वेबसाइट्स पे, लाइक छोटी-छोटी, बहुत छोटी-छोटी वेबसाइट्स पे आप आईडी बनाते हैं तो जॉब के लिए, तो उसमें आपका डाटा लीक हो जाता है, या फिर कोई कंपनी, प्राइवेट कंपनी आपने अप्लाई किया, आपका रिज्यूम उनके पास चला गया, तो वहाँ से आपका डाटा लीक होता है। आ, लेकिन ये डाटा लीक होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। आपको नज, आपको कभी एक चीज़ करके दे, आपको अपने मोबाइल पे देखा भी होगा, अगर 5 मिनट आप किसी कपड़े के बारे में सर्च करने लगो या कि, किसी खाने के मटेरियल के बारे में सर्च करने लगो, तो आपको 2 दिन तक सिर्फ, आ, आपके किसी भी सोशल नेटवर्किंग प्रोफाइल पे सिर्फ वही पिक्चर्स दिखेंगी। उसका रीज़न है कि गूगल ही हमारा डाटा सेव नहीं रख पाता है, तो वो कोई बड़ी बात नहीं है। बट आपको जो क्या करना है कि किसी भी तरीके का कोई पैसा नहीं देना है। अगर आप फीस नहीं देंगे तो डाटा कितना भी लीक हो जाए कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये तो मेरा भी डाटा लीक होता है, आपका भी होता है, सभी का होता है, कोई ज़्यादा बड़ा इश्यू नहीं है। बट आपको क्या है, किसी भी तरीके का पैसा नहीं देना है, तो आपको, आप सेफ हो।
अब आई बात ये वैकेंसी आई कहाँ है दोस्तों, ये एक हायरिंग ड्राइव्स थी जो कि मैंने आपको पहले भी बताया था। यहाँ कितनी सारी हायरिंग ड्राइव्स ऑलरेडी चल रही थी। ये मैं आपको उस ये बताने के लिए खाली टेक्स्ट किया है या ये वीडियो सिर्फ इसलिए बता रहा हूँ कि आप जिन्होंने अभी तक इसमें अप्लाई नहीं किया है वो याद से अप्लाई कर दें, क्योंकि ये जो थी झारखंड वालों के लिए अलग थी, उड़ीसा वालों के लिए अलग थी, पैन इंडिया वालों के लिए थी और एक्सपीरियंस वालों के लिए असिस्टेंट मैनेजर था। इनडायरेक्टली जूनियर इंजीनियर ट्रेनिंग के लिए वैकेंसी थी, मतलब जे ई टी के लिए वैकेंसी आई थी। अब ये किस किस के लिए आई थी और क्या क्या वैकेंसी थी दोस्तों, उन्हीं के बारे में देखते हैं। सबसे पहले आप ये जो आ गया है ये मेरा डाउनलोड सेक्शन है कॉपीज़ का। तो इतनी सारी ये उड़ीसा, झारखंड और इंडिया, ये तीनों ही एक ही चीज़ का इनका नोटिफिकेशन है, बट इन्होंने अलग अलग क्राइटेरिया कर दिया है। अब इंडिया में आप किसी भी कोने से हैं तो आप यहाँ एलिजिबल हैं। ये किस किस के लिए थे, कौन कौन सी ब्रांचेस एलिजिबल थी दोस्तों, डिग्री और डिप्लोमा की mechanical, electrical, electronics, instrumentation, metallurgy, ceramic, chemical, civil, आपकी कहीं से भी कर रखी हो, ऑल इंडिया से आप यहाँ एलिजिबल हैं, अभी तक एलिजिबल है। ये पोस्टिंग निकली कब थी, सत्रह ऑफ जनवरी को ये पोस्ट आउट हुई थी। और यहाँ जो इनकी लास्ट डेट थी दोस्तों, इन्होंने जो लास्ट डेट साफ साफ दी थी कि 28 जनवरी, मतलब कल है 28 जनवरी, तो 28 जनवरी तक इसी आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अगर 28 जनवरी आपके हाथों से निकल गई तो ये वैकेंसी दोबारा नहीं आएगी। अगर बात कर लेते हैं टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज़ की, दोस्तों टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज जो थी यहाँ टेंटेटिव वैकेंसीज 797 वैकेंसीज थी एक जगह के लिए, जो इंडिया के लिए थी। उड़ीसा और झारखंड मिला के या फिर एक्सपीरियंस कैंडिडेट मिला के ये हज़ारों टू थाउजेंड प्लस वैकेंसीज जा रही थी। और ये क्या था कि एडमिट कार्ड आपके जो आएंगे वो आएंगे दस दस फरवरी को। यहाँ परमानेंट जॉब रहने वाली थी जो सत्रह जनवरी से अट्ठाईस जनवरी तक आपकी लास्ट डेट है। अब बात इसमें फ़ीस कितनी थी, फाइव हंड्रेड रुपीज़ फीस थी। इसका लिंक कहाँ मिलेगा दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में आप जैसे ही चेकआउट करेंगे आपको इसका पूरा Apply Link, आपको इसका Notification Link, वो उसकी वीडियो में जाके और किसको कैसे अप्लाई करना है वो भी आपको पूरा डाटा उसी वीडियो में मिल जाएगा। आपको डिस्क्रिप्शन में सिर्फ इतना देखना है, टाटा Apply Link, आपको वहाँ पूरा डाटा मिल जाएगा जो कि था mechanical, electrical, electronics, instrumentation, metallurgy, ceramic, chemical, civil engineer वालों के लिए अपॉर्चुनिटी थी। तो ये जो जिन्होंने अप्लाई अभी तक नहीं किया है वो याद से अप्लाई कर दे। कहीं भी प्रॉब्लम आती है आप कमेंट सेक्शन में टाइप कीजिएगा और टेलीग्राम चैनल पर भी आप मेरे को फॉलो कर सकते हैं। इसका लिंक कहाँ मिलेगा दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में जैसे ही आप ओपन करेंगे Tata Steel Apply Link मैं आपको डाल दूंगा, वहां जाके इजीली देख सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करें, अपने चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।